प्यारे बच्चों नमस्ते। बच्चों बताओ तो ये क्या लिखा है? हाँ सही कहा तुमने, यह लिखा है अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, इसे कहते हैं री। ए, आई, ओ, औ, अंग, अ। बच्चों ये हिंदी में स्वर वर्ण के नाम से जाने जाते हैं। इसी तरह बच्चों इन्हें बताओ, ये कौन कौन से वर्ण हैं? क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म। बच्चों इन्हें व्यंजन वर्ण कहा जाता है। बच्चों आज इस पाठ में हम व्यंजन वर्ण और स्वर वर्ण को क्रम से लिखने के बारे में और पढ़ने के बारे में जानेंगे और इनमें से कुछ और नए वर्ण को भी यहाँ पर इस पाठ में तुम जानोगे, जो तुम्हारी कक्षा पहली के पाठ बीस में इनको भी जानो पाठ में विस्तार से दिया गया है। आओ इस पाठ को पढ़ते हैं। तो बच्चों अभी इस पाठ में हम स्वर और व्यंजन वर्ण को क्रम से लिखने और पढ़ने के बारे में जानेंगे और इस पाठ में तुम संयुक्ताक्षर और द्विताक्षर के बारे में भी समझोगे। तो आओ पढ़ते हैं पाठ बीस, इनको भी जानो। देखो पहला चित्र है शलजम। यहाँ लिखा है शलजम। बच्चों इस नाम में कितनी आवाज़ें हैं? चुटकी बजाकर देखो। श, ल, ज, म। पहली आवाज़ इसकी क्या है? श। तो देखो ये श इस तरह से लिखा जाता है। ठीक है बच्चों, अगला चित्र है क्षत्रिय। नीचे लिखा है क्षत्रिय। अब इसमें कितनी आवाज़ें हैं? श, त्रि, य, तीन आवाज़ें हैं। पहली आवाज़ क्ष। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। देखो यह चित्र है पत्र का। नीचे लिखा है पत्र। कितनी आवाज़ें हैं इसमें? दो आवाज़ें। पहली आवाज़ प और दूसरी आवाज़ त्र। तो बच्चों प से तो तुम परिचित हो, लेकिन इस नाम के जो अंतिम आवाज़ है त्र, वो त्र इस तरह से लिखा जाता है। ठीक है, अगला चित्र ज्ञानी।
इसमें कितनी आवाज़ें हैं? दो आवाज़ें, ज्ञानी। ठीक है, तो पहली आवाज़ क्या है? ज्ञ। और देखो ज्ञ इस तरह से लिखा जाता है। आगे बढ़ते हैं, इस चित्र को पहचानो बच्चों। पहला चित्र इसमें है जड़ का, देख रहे हो ना, किसी भी पेड़ का जड़। इसमें कितनी आवाज़ें हैं? ज, ड़, दो आवाज़ें हैं। पहली आवाज़ ज, इससे तो तुम परिचित हो, तुम्हें पता है। लेकिन दूसरी आवाज़ ड़, इसे हम पहली बार आज जान रहे हैं। तो ड़ ऐसे लिखा जाता है। यदि ड़ के नीचे बिंदी ना हो तो वो ड कहलाएगा, लेकिन इसमें देखो ड़ के नीचे एक छोटी सी बिंदी लगी है, तो इसे पढ़ेंगे हम ड़। ठीक है, अगला चित्र है गढ़। इसमें भी पहली आवाज़ ग और दूसरी आवाज़ ढ़। ढ़ किस तरह से लिखा जाता है? यहाँ नीचे लिखा है देखो ढ़। ये भी तुम्हें देखने में ढ जैसा लग रहा होगा, लेकिन ढ और ढ़ में क्या फर्क है? ढ के नीचे कोई बिंदी नहीं है और ढ के नीचे छोटी सी बिंदी लगी है, इसे पढ़ेंगे ढ़। अगला चित्र है ऋषि। इसमें पहली आवाज क्या है बच्चों? ऋषि। देखो री इस तरह से लिखा जाता है। अगला चित्र है श्रमिक। श्रमिक, कितनी आवाजें हैं? तीन। तो जो पहली आवाज श्र है वो इस तरह से लिखा जाता है, इसे कहते हैं श्र। आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब देखो यह चित्र है बाण का, और बाण में आखिरी आवाज क्या है? बोलकर देखो, बाण। ण है दूसरी आवाज, तो ण ऐसे लिखा जाता है। ठीक है, तो बच्चों यहाँ देखो ये तीन गोल घेरों में कुछ वर्ण लिखे हैं। हालांकि इनका कोई चित्र नहीं बनता, लेकिन इनके उच्चारण किस तरह से किए जाते हैं इसे तुम समझ लो। अह, अंग, इया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब देखो तुम्हें कुछ अभ्यास कार्य करने हैं। इस तरफ कुछ चित्र दिए हैं और इनके नाम भी लिखे हुए हैं। अब तुम्हें इन्हें पढ़ना है। पहला चित्र देखो, ये है ड्रम। दूसरा चित्र है त्रिशूल। अगला चित्र है क्षत्रिय। इस तरफ का पहला चित्र है चक्र, अगला चित्र है सर्प और इसके बाद ये है कुत्ता। आओ बच्चों अब हम एक गतिविधि करते हैं। इसमें तुम्हें याद होगा कि जब मैं कोई आवाज़ बोलती हूँ और यदि वो आवाज़ उस नाम में आ रहा है तो तुम्हें अंगूठा ऊपर करना है और वो नाम में वो आवाज़ ना हो तो अंगूठा नीचे करना है। आज मैं जिन नामों को बोलूँगी उसमें तुम्हें ण की आवाज़ पहचाननी है, ठीक है? यदि उस नाम में ण की आवाज़ है तो अंगूठा ऊपर, ण की आवाज़ नहीं है तो अंगूठा नीचे। तैयार हो सब? चलो मैं कह रही हूँ पहला शब्द बाण, अंगूठा ऊपर क्योंकि इसमें ण की आवाज़ है, बाण। कान, है क्या इसमें ण की आवाज़? का न नहीं है तो इसमें हम अंगूठा नीचे करेंगे। करण, करण है ना आखिरी आवाज अण की, तो अंगूठा ऊपर, ठीक है। वरुण, वरुण, ण की आवाज आखिरी आवाज है अण, तो इसलिए हम क्या करेंगे, अंगूठा ऊपर। अमन, अब बताओ क्या अमन में कहीं पर ण की आवाज है? नहीं ना, तो हम उसे अंगूठा नीचे करेंगे, ठीक है। अब ऐसे ही हम त्र की आवाज़ भी करके देखेंगे। यदि उस नाम में त्र की आवाज़ सुनाई दे तो तुम्हें अंगूठा ऊपर करना है, त्र की आवाज़ नहीं आएगी तो अंगूठा नीचे। पत्ता, अंगूठा ऊपर होगा कि नीचे होगा? शाबाश, इसमें अंगूठा नीचे होगा क्योंकि यहाँ त्र की आवाज़ नहीं है। पत्र, पत्र, इसमें है त्र की आवाज़ तो अंगूठा ऊपर। पत्रिका, इसमें भी है त्र की आवाज़, अंगूठा ऊपर। मात्र, है ना त्र, अंगूठा ऊपर। त्रिशूल, अंगूठा ऊपर क्योंकि इसमें भी त्र है। त्रिभुज, अब तुम बताओ, शाबाश, इसमें भी अंगूठा ऊपर होगा क्योंकि त्रिभुज, तो त्र में छुट्टी की मात्रा लगने से बन गया त्रि, मतलब यहाँ पर भी त्र की आवाज़ है। आओ बच्चों, अब हम अगली गतिविधि करते हैं। इसमें तुम्हें पहले लिखे वर्णों को दिए गए शब्दों में पहचान कर गोल घेरा करना है। तो पहला वर्ण क्या है? श। याद है ना इसका उच्चारण हम कैसे करते हैं? श। अब देखो पहले शब्द में ये वाला श है, हाँ, इस शहद में यह वाला श लिखा हुआ है तो हम इसे गोल घेरा करेंगे। आशा, इसमें बताओ ये श कहाँ लिखा है? सही कहा तुमने, इसमें ये आ के बाद लिखा हुआ है तो उसे भी गोला करेंगे। किशमिश, इसमें है ना श, हाँ, इसमें श दो जगह है तो दोनों को हम गोल घेरा करेंगे। और अगला शब्द देखो, तलाश। इसमें भी श है तो हम श को गोल घेरा करेंगे। बाकी इस तरह के और भी सारे वर्णों को तुम दिए गए शब्दों में पहचानो और गोल घेरा करो। ठीक है बच्चों, कौन कौन से वर्ण हैं वो? क्ष, त्र, ज्ञ, ड़, ढ़। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब बच्चों हम यहाँ री की मात्रा का पहचान करेंगे। ऋषि का री अभी तुमने इस पाठ में पढ़ा, इसकी मात्रा किसी वर्ण के नीचे इस तरह से आधे गोले के रूप में लगाई जाती है। तुम देख रहे हो पहला चित्र है वृक्ष का, हालांकि इसे पेड़ भी कहते हैं लेकिन इसका दूसरा नाम वृक्ष भी है। और व में देखो लगी है री की मात्रा, ठीक है, और दूसरा अक्षर है क्ष, तो नीचे का पहचानो, इसे हम पढ़ेंगे व्री। अगला चित्र है बच्चों गृह। गृह में ग में लगा है री की मात्रा, इसे हम पढ़ेंगे गृह। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब री की मात्रा लगे हुए कुछ शब्दों को पढ़ने का अभ्यास करो। कौन कौन से शब्द हैं ये? मृग, अमृत, कृषक, तृण, कृपा, मातृ। आओ बच्चों अब हम र रेफ का उपयोग समझते हैं। ये र देख रहे हो, र के नीचे तुम्हें एक चिन्ह दिख रहा है, इसे हलंत कहते हैं। जब यह हलंत चिन्ह किसी वर्ण में लग जाता है तो वह आधा अक्षर कहलाता है। अब देखो पहला चित्र है नर्स का। न यहाँ पे र के नीचे हलंत है और स, इसका मतलब र कैसा है यहाँ पर आधा है, तो इसे पढ़ेंगे नर्स। और जो स के ऊपर तुम आधा चिन्ह देख रहे हो ये रेफ कहलाता है। सर्प, सर्प में भी प के ऊपर क्या लगा है? रेफ, इसका मतलब यहाँ पर र आधा है। अब रेफ लगे हुए कुछ शब्दों को पढ़ो, जैसे कर्म, गर्म, बर्फ, दुर्गा, वर्षा, नर्म। बच्चों अगला अभ्यास है, इसमें तुम्हें र के और भी प्रकार समझने होंगे। कौन-कौन से प्रकार हैं? र के इस प्रकार को हम र, रकार या र पदेन कहते हैं। पहले चित्र में देखो जो तुम्हें एक छोटा सा निशान दिख रहा है जो क में लगा हुआ है, इसे र रकार कहा जाता है। पहला चित्र है चक्र, तो क, च, क्र, क्र, सुन रहे हो? क में क्या है? र, रकार लगा हुआ है और यहाँ पर मतलब है कि क आधा है और र पूरा है। तो बच्चों, यह चित्र है ट्रक का। अब देखो ट्र, जब हम ट्र बोल रहे हैं तो ट आधा अक्षर है और र पूरा है, और जब ये दोनों एक साथ लिखे जाएंगे इस चिन्ह के साथ तो क्या पढ़ा जाता है इसे? ट्र। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब तो तुम समझ ही गए हो बच्चों कि यहाँ पर इन शब्दों में जब हम रकार का अभ्यास कर रहे थे तो र पूरा है और इसके पहले आए हुए वर्ण हल चिन्ह लगने पर अर्धाक्षर बन जाते हैं। अब इन्हें पढ़ो। जैसे देखो, क्रम, चक्र, ड्रम, ब्रेड, फ्रॉक, ट्रेन। बच्चों, अगला योग्यता विस्तार है संयुक्ताक्षर। अब देखो, यहाँ पहला चित्र है रिक्शा। संयुक्ताक्षर का मतलब होता है कि जब कोई दो वर्ण एक साथ आए। संयुक्ताक्षर का मतलब होता है कि पहला वर्ण आधा अक्षर हो और दूसरा व्यंजन वर्ण का कोई भी अक्षर हो सकता है, और जब ये दोनों मिलकर एक साथ लिखे जाते हैं तो ये संयुक्ताक्षर कहलाते हैं। जैसे देखो, रिक्शा में री फिर क के नीचे हलंत लगा है, मतलब क आधा है और शा, तो ये बन गया रिक्शा। इसी तरह मक्खी में क और ख संयुक्ताक्षर हैं। अब देखो, संयुक्ताक्षर वाले कुछ शब्द दिए गए हैं, इन्हें पढ़ने का अभ्यास करो। जैसे डॉक्टर, ट्रैक्टर, मास्टर, क्या, प्याज और प्यारा। इन सब में जहाँ पर भी आधा अक्षर है और उसके साथ वाला अक्षर क्या कहलाएगा? संयुक्ताक्षर। अब बच्चों, हम समझेंगे यहाँ पर द्वित्व अक्षर। ये क्या होते हैं? ये जब वर्णमाला के दो एक समान वर्ण आए, उसमें पहला वर्ण जो है वो आधा रहे और उसी का ही दूसरा वर्ण पूर्ण रहे तो उसे द्विताक्षर कहते हैं। जैसे देखो कुत्ता, इसमें कु के बाद आधा त और पूरा ता है, तो दोनों त और त ही हैं, एक आधा है एक पूरा है, इसलिए इसे द्विताक्षर कहेंगे। बिल्ली में भी ल और ली है, तो ल और ल ही द्विताक्षर कहलाएंगे। समझ में आ गया संयुक्ताक्षर और द्विताक्षर के बीच का अंतर? आओ बच्चों, अब हम अभ्यास कार्य करते हैं जिसमें हम कुछ द्विताक्षर वाले शब्द पढ़कर देखेंगे। जैसे चक्की, मक्का, फल्ली, पत्ता चक्का, पक्का। बच्चों, संयुक्ताक्षर और द्विताक्षर से जुड़े हुए बहुत सारे अभ्यास और शब्द तुम्हारे पुस्तक में भी दिए हैं। इन्हें तुम पढ़ना और ध्यान से समझना। आओ अब कुछ गृह कार्य मैं तुम्हें देती हूँ। इसमें पहला गृह कार्य है, तुम्हें दिए गए शब्दों के पहले वर्ण को पहचान कर इधर दिए गए वर्ण से जोड़ी मिलाना है। जैसे पहला शब्द है श्रमिक, इसकी, इसका पहला वर्ण है श्र, तो देखो श्र कहाँ लिखा है और उसके साथ उसकी जोड़ी बनाएंगे। इस तरह बाकी के शब्दों को भी देखो और पहले वर्ण से उसकी जोड़ी मिलाओ। तो बच्चों, गृह कार्य का अगला प्रश्न है, लिखो और पढ़ो। अब तुम देख रहे हो यहाँ पर स्वर वर्ण है और इन्हें तुम्हें देखकर लिखना है। आओ इसे लिखने में मैं तुम्हारी मदद करती हूँ। तो बच्चों, तुम देख रहे हो और पहले भी लिख चुके हो कि अ कैसे लिखा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया अ। इसी तरह से अब लिखो आ। बच्चों, बाकी इस तरह के सारे वर्णों को तुम देखकर लिखो और पढ़ो। बच्चों, गृह कार्य का अगला प्रश्न है, छूटे वर्णों को लिखो और पढ़ो। देख रहे हो ना, यहाँ ये व्यंजन वर्ण है, लेकिन इसमें कुछ वर्ण छोड़ गए हैं, उसे तुम्हें याद करना है और लिखना है। जैसे कि क, फिर खाली स्थान है, फिर ग, फिर खाली स्थान और उसके बाद अंगा। अब कौन-कौन से वर्ण यहाँ पे आने चाहिए? क, क के बाद कौन सा वर्ण आना चाहिए? हाँ, क के बाद यहाँ ख आना चाहिए। इसके बाद ग, और ग के बाद कौन सा वर्ण नहीं है यहाँ पर? हाँ, यहाँ पर घ लिखा जाना चाहिए। इसके बाद अंगा। अब इस तरह से बाकी के भी छूटे वर्णों को तुम याद करो, लिखो। ठीक है बच्चों, गृह कार्य का अगला प्रश्न है, शलजम का चित्र बनाओ। ठीक है बच्चों, ये काम तो तुम आसानी से कर लोगे। ठीक है बच्चों, इस पाठ में आए व्यंजन वर्ण, संयुक्ताक्षर, द्विताक्षर, र रकार, र रेफ, इन सब चीज, इन सबको पढ़ने का और पहचानने का अभ्यास कार्य करो। घर पर रहो, सुरक्षित रहो।